बार बार आती है मुझको मधुर याद बचपन तेरी, गया ले गया तू जीवन की सबसे मस्त खुशी मेरी। सुभद्रा कुमारी चौहान जी की ये पंक्तियाँ हमें हमारे बचपन की ओर ले जाती हैं, क्योंकि इस कविता में जिस तरीके का बचपन का वर्णन है, उसमें हर्ष है, आनंद है, दोबारा से जी उठने का मन करता है। आज मेरे पास एक ऐसी किताब है, उसमें भी बचपन का ज़िक्र है, किंतु उसमें असहनीय पीड़ा है। उसमें इस तरीके का आनंद नहीं है कि दोबारा से बचपन में जीऊँ। उसमें भूख है, गरीबी है, दलित जीवन की त्रासदी है, पढ़ने के लिए एक बालक का संघर्ष है और उस किताब का नाम है मेरा बचपन मेरे कंधों पर और ये आत्मकथा है श्योराज सिंह बेचैन जी की आत्मकथा। नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल बातें किताबों की मैं मैं आशमा बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। मेरा बचपन मेरे कंधों पर आत्मकथा हिंदी दलित साहित्य की काफ़ी चर्चित आत्मकथा है। इसे हम दलित साहित्य का मील पत्थर कहे तो भी गलत नहीं होगा। इस किताब का प्रकाशन, प्रथम प्रकाशन 2009 ईस्वी में हुआ था। इसमें कुल मिलाकर 439 पृष्ठ हैं, उसमें भी 417 पन्नों में लेखक की आत्मकथा है, यानी उम्र पाँच या छः साल से लेकर दसवीं कक्षा की परीक्षा देने तक का ज़िक्र 417 पन्नों में वर्णन किया है, लेखक ने ज़िक्र किया है। इसके पश्चात यानी 418 से लेकर 439 पेज तक पत्र हैं लेखक की आत्मकथा पढ़कर जिन जिन लोगों ने लेखक को पत्र लिखे हैं उसका ज़िक्र है और अनुक्रमणिका है जहाँ पर लेखक ने कुछ शब्द ऐसे आए हैं उसका ज़िक्र किया है, साथ ही रिश्तेदार ना, रिश्ते नातों का परिचय भी उसमें दिया है। अब मैं सीधा सीधा बिना वक्त गवाए आत्मकथा की तरफ़ चलूँगी। ये आत्मकथा कुल मिलाकर बारह खंडों में है, जिसका नाम है बेवक्त गुजर गया माली, दूसरा है रामलाल तेज धूप में जर्जर साया, तीसरा घर, चौथा है बगुला बगती, पांचवा है कौम के ठेकेदार, छठा है बहन माया का ब्याह, सातवां है जीवित बचा स्वराज, आठवां है दो रोटी पर चून की चोरी और पेशी प्रदान के, नौवां है विरासत, दसवां है दिल्ली बड़ी दुनिया में छोटे कदम, दिल्ली बड़ी दुनिया में छोटे कदम, ग्यारहवां है, यहाँ एक मोची रहता था। बारहवां है, भाई भाई साहब एक प्रेरक पाठ, भाई साहब एक प्रेरक पाठ। यानी कुल मिलाकर बारह खंडों में इन्होंने बांटा है। उसमें भी हर एक खंड में छोटे छोटे सब टाइटल यानी शीर्षक देकर विवरण दिया है। बहुत सारे आपको सब टाइटल इसमें मिलेंगे, जितना ज़रूरत है आप उतना लिख सकते हो। इस आत्मकथा में कुछ पात्र ऐसे हैं जो हमें अंत तक दिखाई देते हैं, उनका जिक्र मैं पहले करना चाहूँगी। पहले हैं ले, स्वयं लेखक श्योराज सिंह, जिन्हें बचपन में सौराज कहकर बुलाया जाता था। उनके पिता का नाम है राधे श्याम, जिसे जिन्हें वे प्यार से चा, चाचा कहकर पुकारते थे। राधे श्याम की पत्नी सूरजमुखी यानी लेखक की माँ। लेखक की बड़ी बहन का नाम है माया। लेखक दूसरे नंबर पर आते हैं। तीसरे नंबर पर लेखक के भाई राम नेक सिंह और चौथे नंबर पर आते हैं लेखक के भाई राम भरोसे। इसके अलावा लेखक के तीन बब्बाओं का जिक्र है। गंगी बब्बा जो अंधे हैं और भगीरथ बब्बा वे भी अंधे हैं और विद्याराम बब्बा जो लंगड़े हैं। लेखक के ताऊ का नाम है बाबू राम, जो विद्याराम बब्बा के ही पुत्र हैं, यानी राधेश्याम जी के बड़े भाई जो अंधे हैं। इस प्रकार देखा जाए तो लेखक का परिवार, लेखक के परिवार में शारीरिक रूप से स्वस्थ पुरुष लेखक के पिता ही थे। इस आत्मकथा का जो प्रथम भाग है जिसका नाम है बेवक्त गुजर गया माली। यहाँ पर लेखक ने अपने पिता को माली कहकर संबोधित किया है, क्योंकि अचानक उनके पिता के गुजर जाने से उनके पारिवारिक स्थिति बहुत बुरी हो जाती है और इस कारण से, क्योंकि उनके घर में कोई भी शारीरिक रूप से स्वस्थ नहीं है, शारीरिक रूप से स्वस्थ जो थे उनके पिता ही थे। और वे कहते हैं कि उनके पिता की मृत्यु अंधविश्वास, अशिक्षा और सही समय पर इलाज न होने के कारण हुई। लेखक आगे बताते हैं कि लेखक के पिता के मृत्यु के पश्चात उनके पास ज़मीन के नाम पर पौने दो बीघा ज़मीन तो थी, लेकिन वो संपूर्ण रूप से बंजर ज़मीन थी, जिसका आधा हिस्सा उनके ताऊ का था और आधा इनका। तो जो इनके हिस्से में जो ज़मीन आती है वो संपूर्ण रूप से बंजर थी। इस कारण से बालक स्वराज को अपने बब्बाओं के साथ, अपने ताऊ ताऊ के साथ मवेशी उठाने का, यानी जो मरे हुए सवर्ण जाति के लोगों के घर में मरे हुए पशु उठाने का कार्य करने के लिए जाना पड़ता है। लेखक बताते हैं कि हमें उनके पिता के गुजर जाने से किस प्रकार उनका बचपन उनके कंधों पर आ जाता है। इसके अलावा लेखक हमें एक जगह बताते हैं कि आ, मवेशी उठाने का काम जो उनके समाज में बहिष्कृत था, यानी उनके घर को सवर्ण जाति के लोगों ने अलग रखा ही था, साथ ही उनके बिरादरी के लोगों ने भी अलग ही रखा था, क्योंकि मवेशी उठाने का कार्य सबसे निम्न कार्य बोलकर माना जाता था। लेखक हमें बताते हैं कि चमार पशु की खाल उतारता है तो वह बहिष्कृत और अछूत बना रहता है। मैं यह सब सहता रहा हूँ, इसलिए जानता हूँ कि आखिर भोगी हुई हिकारत का असर और भूख में अभोज्य का स्वाद कैसा होता है। तो इस जो प्रथम भाग में पिता के खोने का दुख है और किस प्रकार माँ अपने बच्चों को पालने के लिए कष्ट उठाती है, उसका जिक्र बेवक्त गुजर गया माली में लेखक ने लिखा है। कथा का दूसरा भाग है रामलाल तेज धूप में जर्जर साया। लेखक के नाना नौरा बोरा गांव के रहने वाले रामलाल चमार को लेखक का दूसरा बाप बना देते हैं। रामलाल बहुत गरीब व्यक्ति थे। वे पशुओं के सींग बीनने का कार्य करते थे, जिससे वे केवल एक ही व्यक्ति की रोटी जुटा सकते थे, वो थी लेखक की माँ सूरजमुखी। यह देखकर लेखक के नाना अपनी बेटी और उसके बच्चों को पाली मुकीमपुर बुला लेते हैं और वहीं पर रहने वाले भिखारी नामक विदुर से उनका पुनर्विवाह करवा देते हैं। भिखारी को अपने पहली पत्नी से रूप सिंह नामक एक बड़ा बेटा था, जो लेखक से तीन चार साल बड़ा था। साथ ही उसके साथ उसके दो छोटे भाई छोटे लाल और डालचंद जो अविवाहित थे, वे भी उनके साथ ही रहते थे। लेखक हमें बताते हैं कि ये जो पुनर्विवाह करना या फिर विधवा विवाह करना या फिर स्त्री पुरुष को परस्पर सहमति से छोड़ना या जोड़ना, ये सब उनके समाज की सामान्य प्रक्रिया थी। ब्राह्मणों जैसी जटिलता उनके समाज में नहीं थी। कथा का तीसरे खंड का नाम है घर। तो इसमें पाली मुखिमपुर गांव में घटित घटनाओं का वर्णन है। किस प्रकार लेखक को पाली के लोग सौतेला बेटा कहकर संबोधन करते थे, उसका जिक्र है। लेखक बताते हैं कि पाली में उनका गुजारा नहीं था, बचपन के निर्वाह की जिम्मेदारियां स्वयं उनके कंधों पर आ गई थी। और अगला भाग है बगुला भक्ति। इस भाग में लेखक ने अपने नए पिता यानी भिखारी लाल के दोहरे व्यक्तित्व का चित्रांकन किया है।
लेखक बताते हैं कि उनके पिता हर रविवार को गंगा स्नान करते थे और साथ ही अपनी पत्नी यानी इनके माता पर जुल्म ढाया करते थे। सामाजिक दबाव में आकर लेखक के पिता ने अपने बड़े बेटे रूप सिंह को और लेखक को पाली मुकीमपुर प्राथमिक विद्यालय में भर्ती करवा दिया। किंतु अध्यापक से लेखक की तारीफ़ सुनकर उनकी किताबें जला देते हैं। आगे लेखक बताते हैं कि उनमें पढ़ने के प्रति इच्छा इतनी प्रबल हो जाती है कि किताब खरीदने के लिए एक बार वे डालचंद की जेब से एक रुपया चुरा लेते हैं। इसकी सज़ा उनके निर्दोष माता को मिलती है। उनकी माता को चोर समझकर उनके पिता भिखारी और चाचा डालचंद उन पर बुरी तरीके से लाठियाँ बरसाते हैं। कौम के ठेकेदार भाग में लेखक ने अपने छः सात वर्ष के आयु में अपने मौसी के बेटे फूल सिंह के साथ बूट पॉलिश कार्य करने जाना, साथ ही अपने माँ के बदले में बेलदारी कार्य करने जाना और वहाँ पर आधी मजदूरी प्राप्त करने के लिए कई बार माता का ठेकेदारों के पास चक्कर काटना, इन सब घटनाओं का वर्णन शानदार तरीके से किया है। बहन माया का ब्याह। इस भाग में हम देखते हैं कि लेखक की बड़ी बहन माया का विवाह अपने से 10-15 साल बड़े व्यक्ति के साथ यानी गंगावासी के साथ कर दिया जाता है। गंगावासी जूती गांठने का कार्य करते थे। गंगावासी के तुलना में उनकी बहन माया बहुत सुंदर थी, किंतु पूर्णतः निरक्षर थी। लेखक बताते हैं कि उन बहन के घर में रहते हुए ही उन्हें जोड़ों का दर्द प्रारंभ हुआ था। आगे जाकर वे गटिया बाई का शिकार हो जाते हैं। साथ ही लेखक बताते हैं कि बहन के शादी के तीन चार साल पश्चात उनके बहनोई की गले की बीमारी तीव्र हो जाती है। गाँव के देसी उपचार यानी अंधविश्वास, झाड़ फूंक जैसे विश्वास उपचारों के पश्चात लेखक और उनकी माँ अपने बहनोई को यानी अपने दामाद को लेकर दिल्ली के इरविन अस्पताल पहुँच जाते हैं। कुछ समय पश्चात उनके बहनोई का निधन हो जाता है दिल्ली के अस्पताल में ही, और पति के मृत्यु के पश्चात माया अपने देवर भज्जन को अपने जीवन साथी के रूप में चुनती है। जीवित बचा स्वराज। इस भाग में हम देखते हैं कि लेखक की माता सूरजमुखी अपने पति भिखारी से तंग आकर अपनी बच्चियों को लेकर नदरौली पहुंचती हैं। नदरौली लेखक का पैतृक गांव था, लेकिन वहां पर न काम था न ही खेती। इस कारण से ले, लेखक और उनकी माता और उनके भाई बहन रोटी साधन के लिए बासपुर पहुंच जाते हैं।
लेकिन लेखक के दुस्साहसपूर्ण कार्यों से परेशान होकर उनकी माता अपने बच्चों को लेकर वापस गाँव लौटती हैं। एक और भाग है जिसका नाम है दो रोटी भर चून के, चोरी और पेशी प्रदान के। इस बाग में जोड़ों से द, जोड़ों के दर्द से परेशान सौराज बबुआ के घर आटा मांगने तो जाता है, किंतु उसके अनुपस्थित होने के कारण दो रोटी के लायक आटा उठाकर लाता है। जैसे ही यह खबर राम सिंह यादव के, यानी प्रधान राम सिंह यादव को पता चलती है तो वो सौराज यानी श्योराज सिंह पर हम हाथापाई कर देते हैं। इसके अलावा लेखक बताते हैं कि इसी भाग में लेखक जब छोटे थे अपने फूफा जी के यहाँ, यानी उनके फूफा जी ईंट पाथने के कार्य करवाने के लिए ले जाते हैं। छोटा होने के कारण, यानी उम्र में छोटा होने के कारण लेखक से अधिक श्रम करवाया जाता है। इस कारण से वे बीमार पड़ जाते हैं और उनकी स्थिति बहुत ही बदतर हो जाती। विरासत भाग में लेखक के जन्म के समय में उनका घर परिवार किस प्रकार था, कैसे उनका गुजारा होता था, आ, उनके गाँव के दलितों की स्थिति क्या थी, तब से लेकर अब तक क्या आ, अंतर आया है। इसके अलावा लेखक अपने बब्बाओं के बारे में भी बताते हैं। उनकी नेत्र ज्योति नहीं थी किंतु वे बहुत मेहनती थे, यह भी कहते हैं। साथ ही वे कहते हैं कि उनके बब्बाओं की नेत्र ज्योति जाने का मुख्य कारण अशिक्षा, अज्ञान, भगवान, भूत पिशाच, गरीबी, सही समय पर उपचार ना होना ही है। लेखक जैसे ही अपने अतीत को अपने दिमाग में, अपने स्मृतियों में लाते हैं तो उन्हें एक प्रकार का, उनमें एक प्रकार का भय छाने लगता है और वे कहते हैं कि कितनी लंबी संघर्ष यात्रा क्रम में ज़िंदगी इस मुकाम पर पहुँची है, कहा नहीं जा सकता। जो सोने लायक नहीं था वहाँ सोया, जो पहनने लायक नहीं था उसे पहना और जो खाने लायक नहीं था उसे खाया। कैसी कैसी मजबूरियाँ झेलनी पड़ी। दिल्ली बड़ी दुनिया में छोटे कदम। इस खंड में बालक स्वराज को दिल्ली में अपने मौसी मौसा के पास रहकर भी मजदूरी करके ही पेट कर भरना पड़ता था। आ, हम देखते हैं कि बालक स्वराज का बचपन बाल मजदूरी करते हुए ही गुजर रहा था। लेखक नींबू बेचने का कार्य करने लग जाते हैं और नींबू बेचते बेचते लोक शैली में कविताएँ, तुकबंदियाँ सब करने लगते हैं। और नींबू का धंधा जब मंदा हो जाता है तो वो अंडे बेचने का कार्य करने लगते हैं, उसमें भी वे नाकामयाब हो जाते हैं। यहाँ एक मोची रहता था। इस बाग में हम देखते हैं कि बालक स्वराज दिल्ली को अलविदा कहकर अपने ताऊ बाबूराम के साथ डिबाई स्टेशन के फुटपाथों में बैठकर बूट पॉलिश करने का कार्य करता है। वहाँ से लौटकर गांव पहुंचता है तो बाल बाल मजदूरी के रूप में बेलदारी का काम करता है। अध्यापक यानी गांव के अध्यापक प्रेमपाल सिंह अपने पास रखकर पढ़ाने के बदले अपने घर में बिना मजदूरी के कार्य करने का प्रस्ताव रखते हैं तो पढ़ने की प्रबल इच्छा के कारण बालक स्वराज उनके इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लेता है। लेखक के इस विचार से उनका पूरा परिवार असहमत हो जाता है क्योंकि उनका पूरा परिवार गरीबी से जूझ रहा था। उनके पिता नहीं चाहते थे कि वो पढ़ें। उनकी माँ चाहती थी कि वो अपने नए पिता से दूर रह कर अपनी रोज़ी रोटी का जुगाड़ कर सकें। प्रेमपाल सिंह के घर पहुंचकर भी बालक स्वराज के कष्टों का अंत नहीं होता। वहाँ पर भी बाल श्रम लगातार जारी रहता है और इस बाल श्रम के बीच में वे अपने पढ़ाई जारी रखते हैं। और इस आत्मकथा का जो अंतिम खंड है, जिसका नाम है भाई साहब एक प्रेरक पाठ, इस भाग में लेखक के मौसेरे भाई नत्थूलाल द्वारा भेजे गए प्रेरकदायी यानी प्रेरणादायी पत्रों का वर्णन किया है लेखक ने। साथ ही इसमें आ, हम देखते हैं कि एक और अध्यापक जो भूगोल विषय को पढ़ाते थे, उनके घर में लेखक को कार्य करने के लिए यानी बाल श्रम करने के लिए भेज दिया जाता है। आ, लेकिन वहाँ पर रहकर भी लेखक को कई सारे कष्ट, शोषण का शिकार होना पड़ता है। लेखक हमें बताते हैं कि बिना मजदूरी के कार्य करने के अलावा उनके पास कोई और विकल्प था ही नहीं। जब दसवीं की बोर्ड की परीक्षा आती है तो लेखक वापस अपने गांव प्रेमपाल सिंह के घर में ही आकर रहने लग जाते हैं और बाल श्रम उनके घर में रहकर बाल श्रम करते हुए दसवीं की बोर्ड की परीक्षाएं देते हैं और वे द्वितीय श्रेणी में उत्तीर्ण हो जाते हैं और इसका पूरा श्रेय प्रेमपाल सिंह को पूरा गांव देता है। इसके अलावा इस आत्मकथा को अंत करते हुए लेखक बताते हैं कि यहाँ तक कि जो आत्मकथा मैं, मैंने केवल हाई स्कूल पास करने तक की यात्रा में आपको अपने साथ लिया है। यानी इस पूरी आत्मकथा में पाँच छः साल के स्वराज से लेकर दसवीं कक्षा तक पहुँचने तक का ज़िक्र है। और अब मुझे आपको बताना है कि मैंने आगे की पढ़ाई, अस्तित्व की रक्षा और उत्थान की लड़ाई कैसे लड़ी है। और यानी आगे वे अपनी आत्मकथा को लिखना चाहते हैं बोलकर यहाँ कहते हैं। और मैंने क्या क्या तर्क संगत, वैज्ञानिक और नया सोचा और किया है, इस पर भी वे लिखने की बात करते हैं। एक और बात है इस आ, आ, क्या कहते हैं, इस आत्मकथा में देखने को मिली है, मतलब जो वाक्य हैं काफ़ी मन को तोड़ देते हैं। वो ये है कि मुझे कोई खेद नहीं कि मैंने बचपन में क्या क्या काम नहीं किए। कहना यूँ है कि जिसकी रोटी खाई उसकी बखूबी कीमत चुकाई। शिकायत है तो देश की विशेष वर्णोन्मुखी व्यवस्था से जिसने मेरे जैसे लावारिस बच्चों की शिक्षा का जिम्मा नहीं लिया। श्रम और शोषण से हुई पीढ़ी दर पीढ़ी की आंशिक भी क्षतिपूर्ति नहीं की इस आज़ाद देश ने। हम देखते हैं कि इस आत्मकथा में लेखक हमें बताते हैं कि उनका पूरा बचपन बाल श्रम से बीता है। रोटी की जुगाड़ करने में, रोटी की व्यवस्था करने में ही बीता है। पढ़ाई तो उन्होंने बाहरी तौर पर ही की है, इसी कारण से वे द्वितीय श्रेणी में पास हो जाते हैं। सोचिए अगर उनको वही सब सुविधाएँ मिलती जो आम बच्चों को मिल जाती हैं तो वो कहाँ होते और कितने अच्छे अंकों से उत्तीर्ण होते। सो कुल मिलाकर इस आत्मकथा का समीक्षा समीक्षा नहीं कहूँगी, कथा वस्तु बताने का प्रयत्न मैंने किया है। I hope आपको अच्छी लगे। कृपया मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो के साथ मैं बहुत जल्दी हाजिर हो जाऊंगी। धन्यवाद।